है हाई फ्रेंसट होशन क्रियेशन देखिए होशन जो आज एक बहुत खूबसुरत बहुत भड़िया एक फैटन लाये हैं हम इंवह ने प्रीम ने पूछा था इस TMं से बनाएंगे तो उसके हिसाब से मैंने यह बनाए देखिए यह पैटर्ण मैंने पहले भी बना चुकी हूं और उसके लिए मेरी बहुत सारी लाइक और वीडियो भी लाइक है तो इस पैटर्ण को देखिए आप कहीं पर भी डाल सकते हो बिना बोडर के इसको शुरू कर सकत तो देखिए इस तरह से इस तरह से बॉडर नहीं डालोगे तो भी यह शुरू होगा तो अच्छा आएगा और इस पैटन के लिए जो हमें देखिए इवन नंबर में फंदे लेना होगा इसको आप सॉल में सोटर में कार्डिगन में बेबी फ्रॉक में कहीं पर भी डाल सकते हो इसे सॉल में इसलिए डाला जाता है देखिए इसका फॉंट और जो बैक है कुछ ज्यादा डिफरेंट नहीं है यह भी बहुत खुबसूरत है गंदा नहीं दिखता यह आप पहन सकते हो और इस तरफ भी इसका दो तरफ ही आप यूज कर सकते हो इसलिए आप इसे सॉल म में बहुत अच्छा आता है कार्डिगन में भी तो इस पैटन का भी हम बनाएंगे चलिए कैसे बनाते हैं इसे देखते हैं यह दिखने में बहुत ही सुन्दर और यह जो पैटन है यह वान रौ से एट रौ तक आपको हर बार रिपीट करना होता है वान से एट रौ तक तो यह पैटन अच्छा आता है तो चलिए इसको अभी हम बनाते हैं देखिए यह तो इवन नंबर की फंदा है देखिए मैंने एक इवन नंबर लेए हैं आप फस्ट रौ सब की सीध्या बुनाईं करेंगे यह फर्स्ट रौ है आप इस रौ में सब की सब फंदों की सीधा बुनाईं करेंगे लेखिए यह सकंड रौ है और यह हमारी बैक है यह फॉंट है यह बैक पार्ट यह डिजाइन हर बार बैक पार्ट में पहले स्टार्ट होगा सेकंड रौ में देखिए एस स्टिच एक उतार लेंगे उसके बाद देखिए इस तरह से दो बार उनको ऐसे बल लगा के उल्टा गुनाईं करेंगे देखिए ऐसे इस तरह से एक दो दो बार ऐसे पैस लगा के उल्टा गुनाईं कर रहे हैं देखिए इस तरह से दो बार देखिए इस तरह से दो बार उनको ऐसे घुमा के उल्टा गुनाईं करेंगे यह सेकंड रौ हम ऐसी पूरा करेंगे देखिए यह थार ड्रौ है और यह हमारा फॉर्ण साइट है देखिए यहां पर क्या करेंगे हम यह जो देखिए ऐसे बल लगा हुआ ऐसे दो खोलेंगे हम खोल के यह लास्ट का जो ऐसे उतार लेंगे उसके बाद देखिए एक बल लगा हुआ खोल के उसको सीधा गुना मतलब हमारा दो हुआ ठीक है अब देखिए 123456788 हम खोल लेंगे अब 8 को हम लेफ्ट में लेंगे ठीक है लिफ्ट में लेके इसको बुनाई करेंगे इस तरह से देखिए इस तरह से कठा सीधा बुनाई करेंगे बुनाई करके इसको इस निडिल में डालके फिर से बुन रहे हैं ऐसे हमने आठ किया तो यहां पर हमें आठ ही ले आना है एक हुआ ऐसे आठ बार करेंगे इस निडिल में डालके इसको इसको सीधा बुल लेंगे दो देखिए इस निडिल में डालेंगे उसके बाद इसको सीधा बुनेंगे तीन हुआ चार फोर प्यवड़ पाइब देखिए खार प्यूवड़ चार पोर प्यूड़ पाइब सेवन यह एट हो गया अब इस सब को गिरा देंगे देखिए देखिए हमने आठ को इकठ्ठा बुनी और ऐसे आठी फंदा आया ठीके उसके बाद दो को खोलेंगे एक और दो दोनों को अलग-अलग से सिधा बुनेंगे एक दो सिधा बुनेंगे देखिए ऐसे फ्लावर के तरह आएगा अब देखिए फिर से आठ खोलेंगे एक दो तीन चार पाँच चैसे साथ और आठ एट को फिर से देखिए इस लेफ्ट हैंड की निडिल में डालेंगे एट फंदो को और एक अठा आठ बार बुनाई करेंगे देखें इस तरह से एक अठेल में डाल के बुनेंगे दो एक हो तीन इस मुणत चार यह हमारा फाइव चार यह पाँच फाइव यह च्छाटा शिक्स यह साथ लब यह सेवन यह हुआ एट मतलब आठ बार अभी गिरा देंगे सबको देखिए आठ को इकठ्था बुना आठ बार बुन लिया इससे दो को बुनेंगे खोल के एक सीधा अभी दो सीधा देखिए ऐसे फ्लावर की तरह यह आएगा बहुत ही खुर्षूरत आता है बहुत ही जल्दी बनता है फ्रेंड से डिजाइन कुछ रो तक चार या पास रो तक आपको दिखाई पड़ेगा दो तीन चार पांट छे साथ आठ इस निडल में डालके लप्ट में लेंगे एट को ऐसे इकठ्था एक साथ आड़ बार बुनाई करेंगे एक्षी इस तरासे एक्षी दू तीन एक्षी तीन चार यानि फूर पाइव पाइव यह इस बार थोड़ा मुस्किल होता है वर हर बार यह बहुत ही आसान है यह फस्ट टाइम मुस्किल होगा देखिए एक हो गया अब एक सीधा इसे खोल के दूसरा सीधा यह यह थाड़ रहने कंप्लीट की अभी यह फोट रह था है यह यहां पर सबकी इस तरह से देखिए सीधा बनाए होगा यह तरह से सबकी सीधा बनाए करके कंप्लीट करें देखिए देखिए ओ फिर्ट ओ हम वांसे फेटओ तक रिपीट करते जांगे बाट अभी देखिए आभी इन दोनों के फ्लावार के मीडल में हमें फ्लावार मिंदिल में Uyyyति की तरह से हम पहले आप देख लो जो यह मारी हुए इस जो मिंदिल में देखिए इन दोनों के इसे बराबर से मिडिल में इसे रीते स्वेश्च और भी तॉसफ में सब करी日 adapt मोटने देखिए देखिए इसके दोनों के मीडिल में में सब अधाये करके तो पनाना होगा तो डीके देखिए इसको दोनों के मीडिल में हम इसे कैसे डालते हैं चलिया भी बनाते हैं ये फ्रेंज ये रो नमबर 5 हमने सब की सीधी बनाए करके कम्प्लीट की है देखिए डिजाइन आना सुरू हो गया है बहुती बढ़िया बहुती सुन्दर ये डिजाइन अभी देखिए ये रो नमबर 6 है ये रो नमबर 2 की तरह हम सेम बनाएंगे रो नमबर 2 अजिस्टी चुताल लेंगे 1 याद कीजी रो नमबर 2 में हमने कैसे किया था उस तरह से ये रोंग साइट है रोंग साइट में ही डिजाइन डालेंगे देखिए इस तरह से 2 की तरह ऐसे दो बार लपेट के ये रो पूरी करेंगे सेम टू सेम ये रो नमबर 2 की तरह है ठीक है इस तरह से देखिए दो बार ऐसे बल लगा के नेडिल में ऐसे देखिए दो बार लपेट के ये रो इस तरह से ये रो पूरी करेंगे देखिए ये रो नमबर 6 हमने कम्प्लीट किये है अब यह रो नमबर सवन जो है थार्ड रो की तरह बुनाई करेंगे देखिए पहला फंदा अजिस्टिच उतार लेंगे अब देखिए क्या करेंगे पहले हमने दो सीधा बुनाई की है अभी डिजाइन को इधर उधर करेंगे मतलब यहां पर फ्लावर बनाएंगे ठीक है इसके लिए पहले देखिए ऐसे एक छोटा फ्लावर बनाएंगे देखिए इस तरह से छोटा फ्लावर बनाएंगे दो देखिए ये जो तीन ये फोर और फ्लावर बनाएंगे देखिए यहां पर एक ऐसी छोटा फ्लावर बनेगा उसके बाद देखिए दो को खोल लीजिए दो सीधा एक अब दो अभी हम एट फंदा खोलेंगे एंड उसको ऐसे फ्लावर बनाएंगे देखिए रो नमबर थ्री की तरह 1,2,3,4,5,6,7,8 देखिए एक साथ लेंगे रो नमबर तू की तरह अभी एट को एक साथ एट बनाएंगे हमें सिर्फ ख्याल रखना होगा कि एट को हम एट ही बनाएंगे बढ़ना हमारा फंदा घड़ सकता है या फिर बढ़ सकता है ये ख्याल रखना होगा ये जो एट फंदा हम बना रहे है वो एट ही रहे 3 4 5 6 7 देखिए 8 देखिए ये फ्लावाट जो बन गया दोनों के बीच में बन गया अभी दो सीधा बनाएंगे खोल के ऐसे आप बुनने के बाद भी ऐसे खोल सकते हो ठीक है देखिए ये फ्लावाट जो हमारा बना इन दोनों के बीच में से बन गया वे एट खोलेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 देखिए इस तरह से एट बनाएंगे 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8 ये थर्ड रो और ये 7 रो थोड़ा, 6 रो थोड़ा, 7 रो थोड़ा दिबिकल्ट है एक सीधा और एक सीधा अभी ये बाकी देखिए 1, 2, 3, 4, and 5 देखिए लास्ट का ये 5 एक साथ बनेंगे पहले जैसे बनाया था छोटा एक फ्लावर बनेगा यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाच देखिए फ्रेंट्स ये बीचो बीच एक फ्लावर बन गया अभी आप 1, 2, 3, 4 रो तक ऐसे रिपीट करते रहिए अभी फिर से इन दोनों के मिडिल में एक फ्लावर बनेगी इन दोनों के मिडिल में एक, इन दोनों के मिडिल में ऐसे तीन फ्लावर बन जाएगे हमारे ठीक है फ्रेंस रिपीट करते रहे हैं मैं कुछ रहो तक बुन लू ठीक है फ्रेंस मेरे डिजाइन आपको अगर पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को जरूर कॉमन कीजिए ठीक क्यार बाबाई